अब हम पहुंच गए हैं दिल्ली के यमुना विहार इलाके में। ये, ये पूरा रेसिडेंशियल इलाका जिसमें आप देख रहे हैं कई दुकानें भी हैं, घर भी हैं। अब यहाँ पर तमाम जो, नमस्कार, सीआरपी की तरफ से तमाम जवान हैं वो यहाँ पर मुस्तैद हैं और फ्लैग मार्च कर रहे हैं इस पूरे इलाके में। लेकिन इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं लगभग जितनी गाड़ियां यहाँ पर सड़क के किनारे लगी हुई थी उन सभी गाड़ियों को आग के हवाले कर दिया गया है। यहाँ पर भी पत्थरबाजी हुई है, इसके सबूत हैं। देखिए इस तरह के तमाम पत्थर जो इन इलाकों में आप देख रहे हैं, यहाँ पर भी ज़बरदस्त पत्थरबाजी की गई थी और ये सीआरपी के तमाम जवान हैं जो यहाँ पर मौजूद हैं।
ये मेरा रेस्टोरेंट था यहाँ पे, इसको जलाया गया। डेढ़ से दो हज़ार लोगों के लोग थे इधर से, प्रोटेस्टर थे। सामने की साइड में वो डेढ़ महीने से बैठे हुए थे वो लोग। वहाँ से उन उन्होंने पुलिस वालों पे पथराव स्टार्ट किया है। पुलिस वाले दौड़ के अपना पीछे की तरफ निकल गए हैं, क्योंकि चालीस से पचास पुलिस वाले थे और वो लोग डेढ़ से दो हज़ार में थे। वो लोग जब पुलिस वाले पीछे चले गए तो उनको जब कुछ नहीं मिला तो उन्होंने जो गाड़ियाँ खड़ी थी, जो बाइकें खड़ी थी, उन लोगों उनको जलाना शुरू कर दिया। वहाँ से जलाना शुरू किया। फिर वहाँ पे मेरा एक रेस्टोरेंट वहाँ पे था, एक ये था, दोनों मेरे रेस्टोरेंट जला दिए उन लोगों ने।
दोनों रेस्टोरेंट आपके जले?
दोनों रेस्टोरेंट मेरे जला चुके हैं वो लोग।
आज जो हम निकले हैं आज तक के इस मिशन पे, उस पे हम यही कह रहे हैं कि अब ये हिंसा खत्म हो। इसीलिए मुझे पता है आपके लिए तो बहुत बड़ा नुकसान है, लेकिन आप भी अगर शांति की अपील करेंगे तो मुझे लगता है ये संदेश बहुत दूर तक जाए।
बिल्कुल, हम तो यही कर रहे हैं। सुबह से हम जो भी बाइट्स दे रहे हैं, हम उसमें यही कह रहे हैं कि हमें कुछ नहीं चाहिए, कम से कम आप जो नेता लोग हैं वो तो कम से कम आगे आके कुछ बोलें, कोई सामने आने के लिए तैयार नहीं है।
शांति चाहते हैं तो शांति की अपील कीजिए।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं हम तो चाहते हैं शांति हो जाए। हम लोग चाहते हैं कि हमारे यहाँ पे रक्षा हो कोई।
तो कम से कम जितने सियासतदान हैं वो सुन रहे होंगे, जिसका इतना बड़ा नुकसान हुआ है वो व्यक्ति भी आज शांति की अपील कर रहा है। आइए इस हिस्से में आपको लिए चलते हैं। यहाँ पर भी ये लगातार ये पूरा नुकसान जो यमुना विहार की ये सड़क है, पूरी कहानी। अभी तो हम आपको ये स्लिप रोड में लाए हैं। ये स्लिप रोड है जो मेन रोड के बगल में है। यहाँ पर का ये नज़ारा पूरा दिख रहा है कि किस तरह से तोड़फोड़ की गई है। दुकानों को देखिए, यहाँ पर भी किस तरह से नुकसान पहुंचाया गया है। इतने बड़े-बड़े पत्थरों का इस्तेमाल हुआ है। ये पत्थर दिखाइए, इतने बड़े-बड़े पत्थरों का इस्तेमाल किया गया है। सोचिए किसी के सिर पर लग जाए तो उसकी जान पर बनाए, इसीलिए शायद इस तरह के पत्थरों का इस्तेमाल किया गया था। और ये स्लिप रोड के बाद जब हम आपको मेन रोड पर चलेंगे तब भी आप देखेंगे कि वहां तो सिर्फ पत्थर का अंबार है, क्योंकि पत्थरबाजी इतनी उस वक्त वहां पर की गई थी। ये देखिए, ये वाला हिस्सा भी आप देख रहे हैं, यहाँ पर ये नुकसान है और ऊपर भी तोड़फोड़ की गई है। ये भी आप देख रहे हैं यहाँ पर गाड़ियों का किस तरह का नुकसान हुआ है। ये देखिए, कई सारे ऑटोज इसमें दिखाई दे रहे हैं, ऑटोज को आग के हवाले कर दिया गया है। और ऐसे ही अब इस देखिए इधर वो पेट्रोल पंप है, मुझे लगता है इधर आइए, ये पेट्रोल पंप है। यहाँ पर जो नुकसान, एक सेकेंड, पेट्रोल पंप में जो नुकसान हुआ है वहाँ आपको लिए, ये देखिए, ये एक और गली है जिसमें आप देखेंगे, ये देखिए ऐसी गलियों में जहाँ जहाँ लोगों की गाड़ियाँ लगी हुई थी उन सबको आग के हवाले किया गया है। ये तस्वीरें ही पूरी कहानी बयां कर रही हैं। घर के बाहर किसी की बाइक है, स्कूटर है, कार है और यहाँ वो पेट्रोल पंप है। आइए अब आपको इस हिस्से में लिए चलते हैं और यहाँ पर दिखाते हैं किस तरह का नुकसान हुआ है। अब हम यमुना विहार के मेन रोड के किनारे उस पेट्रोल पंप पर मौजूद हैं जिसे आग के हवाले दंगाइयों ने, हिंसाकारियों ने कर दिया था। गाड़ियां जो जैसी लगी हुई थी वो सब उसी तरह से जल गई और पेट्रोल पंप भी पूरी तरह से आग में झोंक दिया गया है। ये देखिए, जो धुएं की लपटें लगातार आप आज तक पर देख रहे थे, तमाम वीडियोस में देख रहे थे, यही वो पेट्रोल पंप है। यहाँ पर भी चार पांच गाड़ियाँ इस हिस्से में हैं जिनको आग के हवाले किया गया है। और ऐसे ही ये हिस्सा भी आप देख रहे हैं पेट्रोल पंप का, जिसको पूरी तरह से आग में झोंक दिया हिंसाकारियों ने। ये ये देखिए, ये यमुना विहार इलाका है, एक बार फिर से आपको बता दें। आ, और वहां पर ये जो पेट्रोल पंप है उसको आग के हवाले किया गया था। सभी लोग यहाँ पर, आ, मुझे लगता है जिसकी जो कुर्सी जहाँ पर पड़ी हुई है वहीं से लोगों ने अपनी जान बचाई और वो किसी तरह से भागने में कामयाब हुए। लेकिन ये कितना भयावह आप सोचिए रहा होगा पेट्रोल पंप को आग के हवाले करना। ये जो पेट्रोल डालने वाले बूथ्स हैं, हटिए भैया ज़रा हटिए, पेट्रोल डालने वाले जो बूथ्स हैं उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं जब इन सबको आग के हवाले कर दिया तो हिंसाकारी किस तरह से, एक तरह से उनके माथे पर ये पागलपन सवार था, उसकी गवाही ये तस्वीरें दे रही हैं, क्योंकि उन्हें भी अंदाज़ा था कि पेट्रोल पंप को आग के हवाले करने से बहुत भारी नुकसान पूरे इलाके में होगा। हालांकि अब सड़कें तो काफ़ी सुनसान हैं, अक्सर ऐसे वक्त पर यमुना विहार जैसे इलाकों में बहुत ट्रैफिक होता है, अभी लेकिन भीड़ कम है। ये वाला हिस्सा भी देखिए, यहाँ पर भी पत्थरबाजी की आप समझ सकते हैं कि पेट्रोल पंप पर भी पहले पत्थरबाजी हुई है और बड़े-बड़े पत्थर यहाँ भी दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर भी ज़बरदस्त तोड़फोड़ की गई है और कई इलाकों में फिर यहाँ पर आगे इस, इस, इस हिस्से में भी एक बार इधर आ जाइए, इस हिस्से में भी आप देखेंगे न सिर्फ पत्थरबाजी हुई है बल्कि जो गाड़ियाँ पड़ी हुई थी, जो ऑटो पड़े हुए थे, उन सबको जस का तस जला दिया गया है। एक बार यहाँ से पूरा नज़ारा आपको दिखाते हैं कि आ, क्या हालत और क्या नौबत आई है। हालांकि कई लोग हैं, आ, इधर भी दुकानें दिख रही हैं, इधर भी कुछ दुकानें दिख रही हैं। आइए आपको इस हिस्से में लिए चलते हैं। ये यमुना विहार आ, में एक पूरी गली हमने आपको दिखाई, उसके बाद पेट्रोल पंप का नज़ारा दिखाया। अब ये देखिए कई दुकानें यहाँ पर हैं जिनको पूरी तरह से आग के हवाले कर दिया गया है।
हिंसा की वो पूरी जो आप एक तरह से कह सकते हैं हिंसा का तांडव रचा गया था, उसमें कितने हालात बेकाबू हुए, किस पैमाने पर बर्बादी हुई है, किस पैमाने पर नुकसान हुआ है, किस पैमाने पर आग लगाई गई है और कैसी बर्बादी की गई है, उसी का नज़ारा आप देख रहे हैं। आ, पेट्रोल पंप से लगी हुई दो तीन दुकानें हैं जो जल गई हैं और उसके बाद यहाँ से भी सड़क पर आगे जहाँ तक देखिए, जहाँ तक देखिए, इधर से दिखाइए, ये जहाँ आप इस तरफ देखेंगे सिर्फ आपको सड़क के किनारे कांच के टूटे हुए शीशे और बाइक्स जली हुई दिखेंगी। अब हम आपको एक बार जरा पत्थरबाजी का नज़ारा दिखाते हैं। ये बताएगा आपको कि कैसे राजधानी में, जो मैं बार बार कह रही हूं, इस देश की संसद से 15-20 किलोमीटर की दूरी पर यह जगह है यमुना विहार, और यहां पर पत्थरबाजी कैसी हुई है उसका नजारा यहां पर दिखाइए। ये बताता है कि किस तरह की पत्थरबाजी हुई है। इतने बड़े-बड़े पत्थरों के साथ लोग लैस होकर आए थे, पूरी तैयारी थी, पूरी सड़क ये यहां से लेकर आपको 1-2 किलोमीटर इधर और 1-2 किलोमीटर उधर तक कांच के टूटे हुए टुकड़े और साथ ही पत्थर के बड़े-बड़े रोड़े। ये बता रहे हैं कि हिंसा किस तरह से आ, की गई, आखिर इतने सारे पत्थर कैसे इकट्ठा किए गए, कैसे उसके जरिए हमला किया गया, कैसे भीड़ इतनी उग्र हो चुकी थी, इतनी बेकाबू हो चुकी थी कि शायद परिस्थितियां बद से बदतर होती चली गई और पुलिस प्रशासन उसको रोकने में नाकाम रहे। इसके बाद हम आपको लिए चलेंगे इसी नॉर्थ ईस्ट दिल्ली के एक और हिस्से में और दिखाएंगे कि वहां पर क्या कुछ हुआ था, क्योंकि आज सुबह की तस्वीरें भी ये बयां कर रही हैं, आज दिन की तस्वीरें, आज शाम तक की तस्वीरें ये बयां कर रही हैं कि बर्बादी का ये आलम किस तरह से बेकाबू हुआ था और ये तस्वीरें गवाही दे रही हैं कि हालात क्या बने थे हिंसा के रोज। यमुना विहार का ये वो पेट्रोल पंप जो सड़क के इस हिस्से में जिसे आग के हवाले किया गया, वहीं दूसरे हिस्से में हटिए आप लोग, ये हटिए, ये वाला हिस्सा देखिए, इस ये ये चांद बाग इलाका है जो सड़क की दूसरी तरफ है, वहां पर भी कई दुकानों को आग के हवाले किया गया। बताया जा रहा है कि एक हिस्से में पहले और फिर बाद में किया गया। क्या हुआ था, एक दो लोगों से पूछते हैं क्या हुआ था, बताओ बताओ बताओ।
पहले वो हुआ था मैम, पहले वो हुआ था, उसके बाद उन्होंने वही करा है, उसके बाद इधर का ही करा है। पहले उन्होंने उधर उधर जलाया, उसके बाद इधर जलाया।
हाँ तो शांति की अपील कीजिए ना, जब सब यहाँ मीडिया है तो।
हम तो चाहते हैं कि शांति, इतने सालों से यहाँ पर शांति थी, कभी ऐसा नहीं हुआ। ये।
हम दिल्ली के चांद बाग इलाके में अब पहुंचे हैं और यहाँ का नजारा आपको दिखाते हैं। यही वो चांद बाग इलाका है जो यमुना विहार सड़क के उस पार है। उसके बाद चांद बाग इलाका जहां पर यहाँ लोग विरोध प्रदर्शन कर रहे थे। यहाँ पर आइए और दिखाइए, यहीं पर टेंट लगाकर लोग विरोध प्रदर्शन कर रहे थे और चारों तरफ बैरिकेडिंग भी पुलिस की लगी हुई थी और प्रदर्शन का दौर चल रहा था। अब यही जानकारी आई है कि धीरे-धीरे पुलिस यहाँ पर तैनात थी, पुलिस उनको सुरक्षा दे रही थी, लेकिन कई जगहों पर हालात बेकाबू हुए, पथराव की नौबत आई अलग-अलग जगहों पर। ये सड़क का पूरा हिस्सा देखिए ना, ये वाली ये वाली सड़क देखकर आप समझ जाएंगे कि कैसे इस तरफ से पत्थरबाजी की गई है। ये पूरे इतने बड़े-बड़े पत्थरों का इस्तेमाल किया गया पूरी सड़कों पर, दोनों ही तरफ पूरी सड़कों पर, चाहे वो यमुना विहार वाला हिस्सा हो, चाहे वो ये वाला हिस्सा हो, सड़क के दोनों ही किनारे पर मौजूद ये पत्थर बता रहे हैं कि किस पैमाने पर यहाँ पर पत्थरबाजी की गई है। आम दिन पर इन सड़कों पर निकलना मुश्किल होता है, ट्रैफिक इतना ज़्यादा होता है, लेकिन जिस तरह की परिस्थितियां बनी हैं, इधर आ जाइए, ये देखिए, ये इन्हीं तस्वीरों के साथ अब दूसरे इलाके में आपको लिए चलेंगे, क्योंकि यहाँ से आप समझ पाए होंगे कि कैसे एक तरफ विरोध प्रदर्शन जिसको हटाने की कोशिशें, दूसरी तरफ जो हालत बनी पथराव की और टकराव की स्थिति बनी, नागरिकता कानून के विरोध में जो लोग खड़े थे, जो समर्थन में खड़े थे, और फिर हालात इतने बेकाबू हुए कि घरों को जला दिया गया, दुकानों को जला दिया गया, कई गाड़ियों को आग के हवाले कर दिया गया।